सभी को नमस्कार। आज हम निर्वाचन के दौरान प्रयोग में लाए जाने वाली मतदान की एक बहुत ही महत्वपूर्ण कैटेगरी डाक मतपत्रों के संबंध में बात करेंगे। डाक मतपत्र सामान्य मतदान की प्रक्रिया का एक अपवाद होता है, जिसमें तीन तरीके से हम इसको सामान्य मतदान से अलग करते हैं। इसमें नॉन ईवीएम मेथोडोलॉजी के द्वारा वोटिंग की जाती है। सेकंड, मतदान दिवस के पहले मतदान करा लिया जाता है। और तीसरा, मतदान केंद्र के बाहर किसी अन्य जगह पर मतदान करवाया जाता है। इस प्रकार ये तीन अपवाद डाक मतपत्रों के लिए है जो सामान्य मतदान के तरीके से अलग होते हैं। अब डाक मतपत्रों की सुविधा भारत निर्वाचन आयोग द्वारा पांच श्रेणी के लोगों को दी जाती है, जिसमें सबसे पहली श्रेणी है सेवा निर्वाचकों की, दूसरी श्रेणी है वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी की, तीसरी श्रेणी है नोटिफाइड वोटर्स की, जिसमें भारत निर्वाचन आयोग ने अब्सेंटी वोटर्स को नोटिफाई किया हुआ है। चौथी श्रेणी है प्रिवेंटिव डिटेनीज की, पांचवी श्रेणी है स्पेशल वोटर्स की। तो हम वीडियो के प्रथम भाग में जो तीन सबसे महत्वपूर्ण श्रेणी है उसमें से दो महत्वपूर्ण श्रेणियों के बारे में बात करेंगे, जिसमें सेवा निर्वाचक और वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी है। सेवा निर्वाचक, जैसा कि आप सभी को मालूम है, वे कहलाते हैं जो आर्म्ड फोर्सेस में तैनात होते हैं या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एम्प्लॉयज़ होते हैं जो भारत से बाहर विदेश में सेवारत होते हैं। इसमें इन सभी व्यक्तियों को डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान की सुविधा दी जाती है। सबसे पहले तो यह, इनको किसी भी तरीके से आवेदन नहीं करना होता है डाक मतपत्र प्राप्त करने के लिए। ये बाय डिफ़ॉल्ट इनको डाक मतपत्र जारी किए जाते हैं। जैसे ही निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की लिस्ट फाइनलाइज हो जाती है, अर्थात प्रारूप सात क हमारा तैयार हो जाता है, उसके 24 घंटे के अंदर हमको E T P B M S electronically transmitted postal ballot ballot management system से डाक मतपत्र सभी सेवा निर्वाचकों के रिकॉर्ड ऑफिसेस को ट्रांसमिट किया जाना होता है। जब हम ई टी पी बी का निर्माण करते हैं तो हमें कुछ सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला तो यह कि ई टी पी बी केवल और केवल प्रारूप सात क के क्रम अनुसार ही बनेगी। इसका प्रारूप सात क के साथ अक्षरशः मिलान होना एकदम जरूरी है। अंत में ई टी पी बी में नन ऑफ द अबव, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन भी जोड़ा जाता है और इसके बाद फिर ई टी पी बी आपकी तैयार हो जाती है। ई टी पी बी जैसे ही तैयार हो जाती है उसको फाइनलाइज करके सेंड करने से पहले इसकी एक हार्ड कॉपी निकालकर उस पर हस्ताक्षर कर इसे सीईओ कार्यालय सत्यापन के लिए प्रेषित किया जाता है। सीईओ कार्यालय द्वारा सत्यापन उपरांत इसे ट्रांसमिट किया जाता है। यहाँ यह ध्यान रहे कि जो ईटीपीबी आप ट्रांसमिट करेंगे वह बिना हस्ताक्षर युक्त फ्रेश ईटीपीबी रहेगी, अर्थात उसमें आरओ का हस्ताक्षर नहीं रहता है। इसके अलावा ईटीपीबीएमएस में सर्विस वोटर्स की लिस्ट भी अपलोड की जाती है। सेवा मतदाताओं को उनका डाक मतपत्र संबंधित रिकॉर्ड यूनिट ऑफिसर्स के द्वारा डाउनलोड करके प्रदान किया जाता है। इसके साथ ही उनको एक ई पिन भी जारी किया जाता है, जिससे कि वह जारी ईपीबी को अपने पिन का प्रयोग करके डाउनलोड एवं प्रिंट कर सकें। जैसे ही वे अपना ईपीबी डाउनलोड और प्रिंट करते हैं तो उसके पश्चात उस पर अपना मत रिकॉर्ड करके उसे उन्हें डाक विभाग के माध्यम से भेजा जाना होता है। ऐसे डाक मतपत्र मतगणना के दिनांक तक सुबह आठ बजे तक प्राप्त हो सकते हैं। इसलिए जिला निर्वाचन अधिकारी यह सुनिश्चित करें कि उनके जिले में डाक विभाग से एक नोडल अधिकारी नामांकित किया गया हो। साथ ही साथ एक ऐसे डाकिया को आईडी कार्ड जारी करना चाहिए जो कि मतगणना के दिवस सुबह सुबह मतगणना स्थल तक प्रवेश कर सके और संबंधित रिटर्निंग अधिकारी को पहले दिन तक के प्राप्त सभी डाक मतपत्रों को हैंडओवर कर सके। इसके अलावा जैसे ही डाक मतपत्र वापसी शुरू हो जाती है, तब प्रत्येक दिवस तीन बजे डाक मतपत्रों को लेकर डाकिया निर्वाचन कार्यालय आएगा और संबंधित नोडल अधिकारी पोस्टल बैलेट को यह डाक मतपत्र प्रस्तुत करेगा। इसके पश्चात नोडल अधिकारी डाक मतपत्र इसे पृथक पृथक लिफाफों में सीलबंद करेगा और विधानसभा हेतु नियत की गई पेटी पर इसका भंडारण करेगा। सामान्यतः यह भंडारण ट्रेजरी ऑफिस में किया जाता है। इसकी सूचना सभी अभ्यर्थियों को पहले से ही प्रदान की जाएगी। वे प्रत्येक दिवस तीन बजे या तो स्वयं या फिर अपने एजेंट के माध्यम से या अन्य किसी प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित रहकर पूरी प्रक्रिया का अवलोकन कर सकते हैं। सेवा निर्वाचकों को डाक मतपत्र जारी किए जाने से पूर्व एक महत्वपूर्ण बात जो हमको ध्यान रखनी चाहिए वो यह है कि सेवा निर्वाचकों में कोई क्लासिफाइड सर्विस वोटर तो नहीं है। यदि किसी ने प्रारूप तेरह एफ भरकर प्रॉक्सी नियुक्त कर लिया है तो वह क्लासिफाइड सर्विस वोटर कहलाता है। प्रॉक्सी केवल वही व्यक्ति हो सकता है जो उसी विधानसभा का निर्वाचक हो और उसकी उम्र 18 वर्ष या उससे अधिक हो। एक बार प्रॉक्सी नियुक्ति के पश्चात उसकी मार्किंग सर्विस वोटर लिस्ट में सीएसवी के रूप में की जाती है तथा उसे ईटीपीबी जारी नहीं किया जाता है। इस प्रकार जब ईटीपीबी ट्रांसमिट किया जावे तो यह ध्यान रखा जावे किसी ने अपना प्रॉक्सी वोटर तो नियुक्त नहीं किया है, क्योंकि वह मतदान केंद्र पर प्रॉक्सी के माध्यम से ही मतदान करेगा, उसे डाक मतपत्र की सुविधा नहीं दी जानी है। ऐसे सीएसवी को छोड़कर ही सभी को ईटीपीबी जारी किया जाता है।
दूसरी महत्वपूर्ण कैटेगरी है वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी की। वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी वो होते हैं जो मतदान के दिवस अपनी ड्यूटी के कारण मतदान करने नहीं जा पाते हैं। ऐसे सभी व्यक्तियों का डाटाबेस कम से कम तीन माह पूर्व जिला के नोडल अधिकारी पोस्टल बैलेट के द्वारा तैयार कर लिया जाना चाहिए। इसमें उन सभी व्यक्तियों को शामिल करना चाहिए जो अपनी शासकीय ड्यूटी या पोल ड्यूटी के कारण मतदान केंद्र पर नहीं जा पाएंगे। इनमें ड्राइवर्स, क्लीनर्स, वीडियोग्राफर्स और पुलिस विभाग के भी कर्मचारी जो अपनी सुरक्षा ड्यूटी के कारण मतदान नहीं कर पाएंगे, उनका नाम भी शामिल किया जाएगा। इस हेतु यह आवश्यक है कि जिले के पुलिस विभाग से समन्वय कर एक नोडल डीएसपी की नियुक्ति करा ली जावे। वोटर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी में दो सब कैटेगरीज होती हैं। पहला तो यह कि ऐसे व्यक्ति जहां वे मतदाता के रूप में पंजीकृत हैं, उस विधानसभा से बाहर किसी अन्य विधानसभा में उनकी ड्यूटी लगाई जाती है। दूसरी कैटेगरी वो है जिसमें वो व्यक्ति उसी विधानसभा में मतदाता के रूप में पंजीकृत होता है जहां उनकी ड्यूटी लगाई जाती है। तो प्रथम श्रेणी में डाक मतपत्र जारी किए जाते हैं और द्वितीय श्रेणी में ईडीसी अर्थात इलेक्शन ड्यूटी सर्टिफिकेट जारी किए जाते हैं। हम बात करेंगे प्रथम श्रेणी की, जो है डाक मतपत्र। डाक मतपत्र प्राप्त करने के लिए व्यक्ति को प्रारूप बारह में आवेदन करना होता है। इस आवेदन के साथ उसे अपनी ड्यूटी आदेश की छाया प्रति एवं मतदाता परिचय पत्र की छाया प्रति भी प्रस्तुत करनी होती है। ऐसा आवेदन रिटर्निंग अधिकारी के पास मतदान दिवस के कम से कम सात दिवस पूर्व प्राप्त हो जाना चाहिए। ऐसे सभी आवेदनों की प्राप्ति के उपरांत रिटर्निंग अधिकारी उनकी जांच करता है और पात्र आवेदन प्रारूपों को डाक मतपत्र जारी किया जाता है। डाक मतपत्र जारी करने के पूर्व यह देख लेना चाहिए कि सभी डाक मतपत्रों में रिटर्निंग अधिकारी की हस्ताक्षर युक्त सील दो बार मुद्रित हुई है या नहीं। इसमें एक बार सील डाक मतपत्र के ठीक पीछे सील लगाई जानी चाहिए और दूसरी बार इस तरीके से लगाई जानी चाहिए कि उसका आधा हिस्सा काउंटर फॉइल के पीछे और आधा हिस्सा डाक मतपत्र के पीछे आना चाहिए। सामान्यतः नाम वापसी की अंतिम तिथि के दिन निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची तैयार हो जाती है। तो यह आवश्यक है कि नाम वापसी की अंतिम तिथि के शाम को ही जिले के नोडल अधिकारी डाक मतपत्र के मुद्रण हेतु संबंधित शासकीय मुद्रणालय जाएं और 24 से 48 घंटे के भीतर इसका मुद्रण कराकर वे सकुशल जिले में वापस लौटें। इस दौरान यह आवश्यक है कि मुद्रणालय में पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था हो और जब डाक मतपत्र मुद्रणालय से संबंधित जिले में जा रहा हो तब भी पर्याप्त सुरक्षा व्यवस्था मौजूद रहे।
डाक मतपत्रों के मुद्रण के दौरान यह ध्यान रखना चाहिए कि उसकी प्रूफ रीडिंग बहुत अच्छे से की जावे। इसका क्रम वही होना चाहिए जो प्रारूप सात का में होता है। इसके साथ ही साथ अंत में नोटा अर्थात इनमें से कोई नहीं जोड़ा जाता है, इसका भी अच्छे से ध्यान रखा जाना चाहिए। डाक मतपत्रों के मुद्रण के उपरांत अब बारी आती है उसे जारी करने की। यहाँ यह ध्यान रहे कि भारत निर्वाचन आयोग ने अगस्त 2023 में निर्वाचनों का संचालन नियम 1961 में संशोधन कर यह अब अनिवार्य कर दिया है कि सभी निर्वाचन ड्यूटी में तैनात कार्मिक अपना डाक मतपत्र सुविधा केंद्र पर प्राप्त करेंगे, उस पर अपना मत रिकॉर्ड करेंगे और वहीं ड्रॉप बॉक्स में मतदान करेंगे। पहले यह व्यवस्था थी कि व्यक्ति अपना डाक मतपत्र लेकर घर जा सकता था और फिर उस पर अपना मत रिकॉर्ड करके डाक विभाग के माध्यम से भेज सकता था, परंतु भारत निर्वाचन आयोग ने इस वर्ष से यह व्यवस्था समाप्त कर दी है। इसलिए अब यह आवश्यक है कि सभी निर्वाचन ड्यूटी में तैनात कार्मिकों को सुविधा केंद्र पर मतदान की तिथि एवं समय के बारे में पहले से बताया जावे। सुविधा केंद्र में मतदान के दौरान आवश्यक तैयारियां की जानी होती हैं, जिसमें सुविधा केंद्र के प्रभारी अधिकारी की नियुक्ति, प्रारूप तेरह क जो कि घोषणा पत्र होता है उसे अटेस्ट करने के लिए एक ग्रुप ए अथवा बी ऑफिसर की नियुक्ति और साथ ही साथ आवश्यक स्टेशनरी व्यवस्था जिसमें ग्लूगम, कंपार्टमेंट, इंक पैड आदि शामिल होते हैं। सुविधा केंद्रों पर मतदान के तिथि एवं समय को सभी अभ्यर्थियों को पहले से बताया जाना चाहिए, जिससे कि वे स्वयं आकर अथवा अपने अधिकृत प्रतिनिधि के माध्यम से पूरी प्रक्रिया का अवलोकन कर सकते हैं। सुविधा केंद्र में कम से कम दो घंटे का समय मतदान हेतु नियत किया जाना चाहिए। मतदान के दौरान पूरी गोपनीयता रखी जाएगी और पूरी प्रक्रिया की वीडियोग्राफी भी कराई जानी चाहिए। सुविधा केंद्र में मतदान पूर्ण होने के पश्चात डाक मतपत्रों को ड्रॉप बॉक्स से निकालकर विधानसभावार पृथक पृथक किया जाता है और फिर इसे विधानसभावार बड़े बड़े लिफाफों में सील बंद करके उसे संबंधित विधानसभा की पेटी में, ट्रेजरी में भंडारित किया जाता है। डाक मत सुविधा केंद्र में प्रभारी अधिकारी का यह दायित्व है कि वह डाक मतपत्र के माध्यम से मतदान करने की विहित रीति से सबको अवगत कराए, जिसमें प्रारूप तेरह क, तेरह ख, तेरह ग, तेरह घ और डाक मतपत्र के बारे में सुविधा केंद्र प्रभारी को बताया जाना चाहिए। इसमें यह ध्यान रखें कि डाक मतपत्र पर अपना मत रिकॉर्ड करते समय उस पर या तो सही का निशान लगाएं या क्रॉस मार्क लगाएं। इसके अलावा कोई अन्य चिन्ह का प्रयोग न करें। साथ ही साथ मतदान के दौरान यह भी ध्यान रखें कि मत किसी एक व्यक्ति के पक्ष में स्पष्ट रूप से इंगित हो रहा हो। मतदान के उपरांत डाक मतपत्र को अच्छे तरीके से फोल्ड करके इसे सबसे छोटे लिफाफे, जो कि प्रारूप तेरह ख होता है, प्रारूप तेरह ख में डालेंगे। प्रारूप तेरह ख में डाल के इसे ग्लू गम से सील बंद किया जाएगा और इस पर अपना डाक मतपत्र का सरल क्रमांक भी दर्ज किया जाना चाहिए। इसके उपरांत घोषणा पत्र को भी अच्छे से भरकर उस पर जो अनुप्रमाणनकर्ता अधिकारी हैं उनके हस्ताक्षर और सील लगवाकर इसे भी अच्छे से फोल्ड करके प्रारूप तेरह ख एवं घोषणा पत्र को बड़े लिफाफे अर्थात प्रारूप तेरह ग में एक साथ डाला जाएगा। इसे डालने जाने के पश्चात इस पर ग्लू गम से इसे बंद किया जावे और इसमें जो भी खाली प्रविष्टियां हैं उसे भरा जावे। यहाँ यह ध्यान रहे कि जो रिटर्निंग अधिकारी का जो एड्रेस है वो सही सही डाला जावे ताकि डाक मतपत्र सही स्थान पर पहुंचे। सुविधा केंद्र प्रभारी यदि चाहें तो यह पहले से भी भरकर मतदाताओं को प्रदान कर सकते हैं। इसके अलावा जो प्रारूप तेरह घ होता है उसमें विस्तृत दिशा निर्देश होते हैं, जिसका अच्छे से पठन कर लेना चाहिए कि मतदान की रीति क्या होगी। इस प्रकार डाक मतपत्रों में सुविधा केंद्र में मतदान की प्रक्रिया पूर्ण हो जाने के पश्चात इसकी मार्किंग पीबी के रूप में मतदाता सूची के चिन्हित प्रति में की जानी चाहिए। यह ध्यान रहे कि जो व्यक्ति पोस्टल बैलेट अर्थात डाक मतपत्र से मतदान करते हैं उन्हें फिर मतदान दिवस को मतदान केंद्र पर मतदान करने की पात्रता नहीं होती है। इसलिए मतदाता सूची के चिन्हित प्रति में भाग संख्या और सरल क्रमांक जिसके समक्ष पीबी की मार्किंग की जानी है वो एकदम सही होना चाहिए और पीबी की मार्किंग रेड इंक से की जानी चाहिए। पीबी मार्किंग के दौरान यह ध्यान रहे कि उस पर मतदाता को जारी किए गए डाक मतपत्र की संख्या नहीं दर्ज की गई हो और साथ ही साथ यह भी ध्यान रहे कि प्रारूप तेरह क में मतदाता को दिए गए डाक मतपत्र का सरल क्रमांक और प्रारूप तेरह ख छोटे लिफाफा में मतदाता को दिए गए डाक मतपत्र का सरल क्रमांक दर्ज किया जावे। इस प्रकार यह डाक मतपत्र के मतदान की प्रक्रिया पूर्ण होती है। जो दूसरी कैटेगरी होती है उसे हम ईडीसी बोलते हैं, अर्थात इलेक्शन ड्यूटी सर्टिफिकेट। ऐसे व्यक्ति जो विधानसभा के अंदर ही निर्वाचन ड्यूटी में तैनात होते हैं, जहां वे मतदाता के रूप में पंजीकृत होते हैं, उन्हें ईडीसी जारी किया जाता है। इसके लिए निर्धारित प्रारूप बारह क है। प्रारूप बारह क में आवेदन प्राप्ति के पश्चात यदि आरओ संतुष्ट होता है तो प्रारूप बारह ख में संबंधित निर्वाचक को निर्वाचन कर्तव्य प्रमाण पत्र जारी किया जाता है। निर्वाचन कर्तव्य प्रमाण पत्र जारी होने के पश्चात वह मतदाता मतदान दिवस को अपने विधानसभा क्षेत्र के अंदर किसी भी बूथ पर जान जाकर मतदान कर सकता है। यह ध्यान रहे कि वह अपने बूथ पर मतदान नहीं कर पाएगा जहां उसका पहले से नाम दर्ज है। यदि किसी जिले में ईडीसी जारी किए जाने की स्थिति आती है तब यह ध्यान रहे कि मतदान दलों को इसके बारे में अच्छे से प्रशिक्षित किया जाए, अर्थात उसकी प्रविष्टि मतदाता सूची के चिन्हित प्रति में कैसे की जानी है और साथ ही साथ सत्रह ए और रजिस्टर सत्रह सी में उसके स, उसके क्रमांक को कैसे लिखा जाना है। यदि किसी मतदान केंद्र पर पाँच लोगों ने मत ईडीसी प्रस्तुत कर कर मतदान किया है, तब सत्रह सी के अनुसार उस मतदान केंद्र में मतदाताओं की कुल संख्या के साथ पाँच और जोड़ा जाना चाहिए। यदि किसी को ईडीसी जारी किया जाता है तो मतदाता सूची के चिन्हित प्रति में ईडीसी की भी मार्किंग की जाती है, जिससे कि वह व्यक्ति अपने ही मतदान केंद्र पर मतदान न कर सके। इस प्रकार हमने देखा कि पोस्टल बैलेट और ईडीसी के माध्यम से व्यक्ति कैसे मतदान कर सकता है। धन्यवाद।